नमस्कार दोस्तों, मेरे palm reading चैनल में आपका बहुत बहुत स्वागत है। आइए आज 36 वर्ष की महिला के पाम का एनालिसिस करेंगे, इनके सवालों का जवाब करेंगे। तो सर्वप्रथम इनके सवालों को सुनेंगे, फिर एक एक करके इनके सवालों का उत्तर करेंगे। उससे पहले अगर आप लोगों ने अभी तक हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो कृपया करके चैनल को सब्सक्राइब कर लें, बेल आइकन को प्रेस कर दें ताकि लेटेस्ट नोटिफिकेशन आपको मिल जाए। तो चलिए शुरू करते हैं। इनका क्वेश्चन इस प्रकार है। वर्तमान समय में ये सरकारी नौकरी के लिए प्रयासरत हैं। रिसेंटली एक एग्जाम इन्होंने दिया था और आने वाले समय में इसके रिजल्ट आने वाले हैं, इनके परिणाम आने वाले हैं। तो इनका क्वेश्चन है कैसा रहेगा और आगे सरकारी क्षेत्र से धनलाभ के योग हैं कि नहीं, और हथेली पर क्या कुछ अच्छी या खराब अवस्था है, क्या पॉजिटिव क्या नेगेटिव, इन सारे विषयों पर इनको जानना है। तो आप निश्चिंत रहिए, आपके सारे ही क्वेश्चंस पर हम विचार करेंगे, चीज़ों को स्पष्ट रूप से समझाने का प्रयास करेंगे। तो वीडियो बहुत ज़्यादा महत्वपूर्ण है क्योंकि यहाँ पर से कुछ ऐसी पॉजिटिविटी की, पॉजिटिव चीज़ों की मैं बात करने वाला हूँ ना, जिसके एवज में जातक की ज़िंदगी बड़ी अच्छी रहती है। इस हथेली पर उच्चतम बृहस्पति है, इस हथेली पर अच्छी भाग्य रेखा है, इस हथेली पर अच्छी सूर्य रेखा है। तो हम यहाँ पर से 100% क्लियर कर सकते हैं कि आपको सरकारी क्षेत्र से धनलाभ होगा। हमने क्या क्लियर किया कि आपको सरकारी क्षेत्र से धनलाभ होगा। ये ज़रूरी नहीं है कि वो आपकी नौकरी हो तभी होगा, इसके अलावा भी बहुत से सोर्सेस होते हैं, बहुत से रिसोर्सेस होते हैं जिसके एवज में हम सरकारी क्षेत्र से धनलाभ करते हैं। तो हम सारे ही चीज़ों को स्पष्ट रूप से समझाने का प्रयास करेंगे, एक एक बारीकी पर चीज़ों को समझाने का हम प्रयास करेंगे, एक एक चीज़ को दिखाने का प्रयास करेंगे। तो हम सबसे पहले आपकी पॉजिटिव चीज़ को देखेंगे और आपके इस डाउट्स को क्लियर करेंगे। तो अगर हम पॉजिटिविटी की बात कर लें तो एक अद्भुत से दिखने वाली हथेली है और हथेली पर ऐसी कुछ अवस्थाएँ निहित है जिसके एवज में जातक सफल होते हैं, जिसके एवज में निसंदेह जातक सफल होते हैं। सबसे पहला चीज, एक जबरदस्त वीनस का माउंट, एक जबरदस्त, और इस वीनस पर कुछ चमत्कारी अवस्था, स्टार नुमा आकृति, फल को बताया जाएगा। और एक जबरदस्त मंगल की अवस्था, बृहस्पति बहुत ज्यादा अच्छा। फर्स्ट टाइम किसी के लिए मैंने कहा है कि इनका बृहस्पति बढ़िया है। उसके बाद एक भाग्य रेखा ये वाले ब्रांच है, एक भाग्य रेखा आगे ऐसे चली है और एक भाग्य रेखा यहां पर से चली है और आगे भाग्य रेखा ऐसे चली है, मतलब भाग्य रेखा भी अच्छी है। और एक मल्टीपल प्रॉपर्टी के योग और ज़बरदस्त सूर्य रेखा आपके हथेली पर है, ये वाली देखो, एक अच्छी सूर्य रेखा है, यहाँ से भी सूर्य रेखा के ब्रांचेस है, ये भी एक सूर्य रेखा बड़ी अच्छी मौजूद है और एक ज़बरदस्त मनी ट्रायंगल के रूप में चीज़ें अवस्थित हैं। उसके बाद सन मरकरी बहुत ही अच्छे कंडीशन में है।
फिर कुछ प्रोग्रेस लाइन आपकी लाइफ लाइन पर पूर्णता काबिज है, जहाँ पर से ज़िंदगी पर यह तरक्कियों को दर्शाती है, सारे प्रगति के योग, ये सब भी कुछ यात्रा के योग है। मतलब सबसे पहला पॉजिटिव चीज़, आपके सारे प्लैनेट्स काफ़ी अच्छे कंडीशन में हैं। मतलब जिस भी जातक के ग्रह अच्छे कंडीशन में होते हैं, जातक की राज्यों कारक हथेली मानी जाती है। मतलब ज़िंदगी बड़ी बड़ी अच्छी तरीके से बीतती है, इसमें कहीं कोई संदेह वाली बात नहीं है। तो पहला मेन पॉइंट आपने ये देखा। दूसरा चीज़, आपके जो लाइंस है वो ज़्यादा ही अच्छे अमाउंट में है। मतलब जिस भी जातक के हथेली पर रेखाएँ स्पष्ट होना, रेखाएँ अद्भुत तरीके से दिखे ना, तो फिर समझना जातक की ज़िंदगी और अच्छी होती है। और रेखाओं में जैसे मनी ट्रायंगल रूप से चीज़ें अवस्थित हैं, जैसे एक बहुत ही अच्छी बुद्ध रेखा, एक बहुत ही अच्छी सूर्य रेखा, हथेली पर कुछ एजेस में इतनी बड़ी प्रगति के योग जो कि मतलब बोलने की बात नहीं है, वो ज़्यादा ही अच्छी है। और शुक्र पर्वत पर स्टार, इसके फल को ही बताया जाएगा। चलो बताते हैं। शुक्र पर्वत प्रॉपर लग्जरी के सुख को दर्शाता है, मतलब जातक की ज़िंदगी लग्जरियस रहती है। तो ऐसे लोगों की ज़िंदगी लग्जरियस रहेगी। विशेष रूप से धन की किसी प्रकार की कोई कमी या कोई दिक्कत नहीं दिख रही हमें। और सबसे बेहतरीन पार्ट मैं आपको बताऊँ कि जैसा इनका स्टार है, जैसा इनका शुक्र पर्वत पर स्टार है, इसका सीधा ही मतलब है कि ऐसे जातक की साइन करने वाली पर्सनैलिटी होती है और काफ़ी अच्छे संस्कारी व्यक्ति होते हैं आप। और साथ ही साथ वैवाहिक जीवन का बहुत ही अच्छा सुख मिलता है। शुक्र कहीं ना कहीं आपके हस्बैंड से रिलेटेड चीज़ों को भी दर्शाता है। पति पक्ष से धन लाभ, पति काफ़ी सम्मान करने वाले, काफ़ी केयर करने वाले, इन चीज़ों को दर्शाता है। तो बेसिकली बात इतनी सी है कि शुक्र पर्वत पर बनने वाला स्टार साइन शुक्र की पॉजिटिविटी को बढ़ाता है, शुक्र की पॉजिटिव चीज़ों को बढ़ाता है, शुक्र में सकारात्मकता लाता है, शुक्र को बहुत ज़्यादा ही ये ब्रॉड करता है। साथ ही साथ जो भी शुक्र आपकी ज़िंदगी पर देता है, सामाजिक, पारिवारिक, वैवाहिक, लग्जरियस ज़िंदगी सबको कहीं ना कहीं प्रदान करता है। तो ये चीज़ आपने समझ लिया, ये इनकी पॉजिटिव चीज़ें थी। अभी कुछ नेगेटिव भी है, जैसे मुझे पहले देखा बुद्ध फिंगर थोड़ी छोटी है। डिसीजन मेकिंग में ऐसे जातकों को समस्याओं का सामना करना पड़ता है और ये प्रारंभिक समय में होता है। थोड़े फ्लक्चुएशंस, थोड़ी डाइवर्ट रहते हैं ऐसे जातक चीज़ों को लेके, डिसीजंस को लेके, अपने ज़िंदगी पर कुछ करने को लेके, अपने पर्सनल ओपिनियन को लेके। तो ये एक मूल समस्या होती है। तो ये बुद्ध फिंगर थोड़ा छोटा है तो डिसीजन थोड़ा सोच समझ कर लीजिए, नहीं तो इसके रिगार्डिंग थोड़ी परेशानी आपकी ज़िंदगी पर आ सकती है। निर्णय लेने के संदर्भ में, निर्णय लेने के संदर्भ में कुछ मूलभूत समस्याएँ जैसे पारिवारिक, मानसिक विवाद, मतभेद, इन चीज़ों को दर्शाता है।
तो पहले चीज़ ये थी। अभी दूसरी चीज़ हम दिखाते हैं नेगेटिव रूप में। कुछ एक यवा आकृति मुझे आपकी माइंड रेखा पर दिखी, ये थोड़ी सी दबाव को लेके है। तो हालांकि ये आयु बहुत लेट है, तकरीबन सैंतालीस अड़तालीस वर्ष के आसपास की है, थोड़ा ये तो है। इसके लिए मैं आपको उपाय दूंगा, बाकी ये कब क्या दुष्प्रभाव डालेगी वो तो हम स्पष्ट कर ही देंगे आपको। और कुछ नेगेटिव चीज़ के रूप में वैसे मुझे कुछ दिखी नहीं आपके हाथ पर, मुझे सब चीज़ ठीक ही दिखा। कुछ कुछ एजेस में राहु रेखा थी, निरंतर प्रयास करने के बाद भी थोड़ी सफलताओं में कमी आती, इस चीज़ को ये दर्शाती है। तो चलिए जी, ये चीज़ आपने समझ लिया। बाद बाकी अभी आपके जो प्रश्न थे ना, ये बड़े अहम प्रश्न हैं, ये बड़े इंपॉर्टेंट प्रश्न इन्होंने मुझसे पूछा है और कुछ रिजल्ट आने के लिए इन्होंने मुझे टिप्पणी करी है। तो मैंने इनके एक प्रश्न का उत्तर तो कर ही दिया है कि ऐसे जातक को सरकारी क्षेत्र से धन लाभ होता है। अब सरकारी क्षेत्र से आपके हस्बैंड भी सरकारी नौकरी में रह सकते हैं, आप खुद सरकारी नौकरी में रह सकती हैं, आपके परिवार के कोई व्यक्ति सरकारी नौकरी में रह सकते हैं जिसके रिगार्डिंग आपको धन लाभ होता है। तो इसको भी तो हम धन लाभ कहते हैं ना, इसको हम थोड़ी कहते हैं कि आपको कहीं और से पैसा आ रहा है, ये भी एक प्रकार का धन लाभ है। तो ये तो मैं डेफिनेट कर रहा हूँ और यहाँ पर से एक एक्यूरेसी के साथ कह रहा हूँ, हंड्रेड परसेंट श्योरिटी के साथ कह रहा हूँ कि ऐसी महिलाओं को सरकारी क्षेत्र से धन लाभ होता है। अब इनका खुद का होगा कि नहीं, एक विशेष प्रश्न है, ये एक बहुत अहम प्रश्न है। इसके लिए तो और भी कुछ चीज़ों को हम देख के बताएंगे आपको। बहुत शॉर्ट नोटिस पर इन्होंने हाथ दिखाया और बहुत ही जल्दीबाजी में इनको निर्णय चाहिए। तो पामिस्ट्री में एक दो साल का डिफरेंस होता है। बाद बाकी हम चीज़ों को आपको समझाने का पूर्णतः प्रयास करेंगे और कुछ प्रक्रिया हम आपको समझा देंगे जहां पर से चीज़ें थोड़ी एक्यूरेसी एक्यूरेट तो होती हैं। तो अभी हम देख लेते हैं कि अभी वर्तमान का कंडीशन क्या है। इसके लिए हमें इनकी जीवन रेखा को देखना है। लेकिन मैंने एक आश्वासन तो आपको दिया, एक प्रकार का आश्वस्त तो मैंने आपको ज़रूर से किया कि आ, आपकी सरकारी क्षेत्र से डेफिनेट है कि धन लाभ होगा, इनको हो भी रहा है, होगा भी। तो सबसे पहले चीज़ बचपन से चलते हैं। देखो बचपन से बृहस्पति वैसे कोई विशेष गड़बड़ नहीं है, लेकिन जब बृहस्पति इतनी ज़्यादा ब्रॉड होती है ना, तो पता नहीं क्यों एक श्राप आप कह लो कि ऐसे लोगों को ना जब आप दूर से देखोगे ना तो आपको बड़े घमंडी से ये प्रतीत होंगे। इनका हाव भाव, इनका जो भी उठने बैठने का तरीका, इससे ये काफ़ी घमंडी प्रतीत होंगे। लेकिन जब नज़दीक जाओगे, जब इनसे आप वार्ता करोगे, बातचीत करोगे और कुछ बातों को शेयर करोगे, तो फिर पता चलेगा ये ऐसा कुछ भी नहीं है। जिस भी जातक की बृहस्पति थोड़ी ज़्यादा ब्रॉड दिखती है ना, पता नहीं लोग उनसे थोड़ा संकोच करते हैं या वो लोगों से संकोच करते हैं, सीधी बात है। उनको लोग दूर से देख के थोड़ा घमंडी प्रतीत कर सकते हैं, थोड़ा उनके विषय में एक मानसिकता बना सकते हैं कि ये बात नहीं करेगा, ये घमंडी व्यक्ति है। तो ये एक नेगेटिव इम्पैक्ट इसका होता है जो मैं प्राय वीडियोज़ में कहता हूँ, जहाँ मुझे अच्छी दिखती है। लेकिन इसका एक बेनिफिट ये भी होता है कि ऐसे लोग को उच्च स्तरीय मान सम्मान मिलता है। कोई भी इंसान जल्दी आपसे पंगा नहीं लेना चाहेगा, कोई भी जातक आपसे थोड़ा साइड साइड रहेगा, थोड़ा डिस्टेंस बना के ही रखेगा। ये इसका बेनिफिट है। और ज्ञान के रूप में भी अगर हम देखें तो गोल्ड मेडलिस्ट हैं, काफ़ी बड़े बड़े कोर्सेज की मास्टर्स हैं, पीएचडी वगैरह सब किया है इन्होंने शायद।
तो ये तो बृहस्पति हायर एजुकेशन को, हायर अथॉरिटी पोस्ट को तो दर्शाता ही है, तो वो चीज़ तो आपने किया, वो तो नेचुरल था, वो आपको करना ही था। अब आगे हम कुछ चीज़ दिखाते हैं, जैसे बचपन से ही प्रगति के योग निरंतर बने थे, तो ज़िंदगी पर प्रगति थी, लेकिन कुछ मानसिक दबाव के रूप में भी कुछ यवा करती थी। ये तकरीबन आपके 19-20 वर्ष की आयु तक थी। एक तरक्की आपके 22 वर्ष में मुझे दिखी, 23 वर्ष में एक प्रॉब्लम, फिर 24 में तरक्की, फिर एक हल्की 25 में प्रॉब्लम, 26 में प्रॉब्लम, 27 में तरक्की, 27 के बाद कुछ एक विपरीत परिस्थिति ज़िंदगी पर बनी, मतलब चैलेंजेस आए 27 के बाद भी। थोड़ी स्मूथ चली 27 से आपकी 32-33 वर्ष तक, 33 के बाद 34 में एक प्रॉब्लम, 35 में एक प्रॉब्लम, एक आपके 36 में कुछ बड़ी तरक्की मुझे दिख रही है यहाँ पर से, ये देखो, फिर देखना ये वाली 36-37 के आसपास एक तरक्की के योग बन रहे हैं। तो कुछ चांसेस हैं, कुछ नहीं बहुत चांसेस है, बाकी तो हम क्लियर कर ही देंगे कि आपको सफलता मिले, बाकी हम मंथ वाइज कुंडली देख के आपको जरूर बता देंगे। तो 37 का ये चीज़ हो गया, 37 में एक तरक्की थी, फिर आगे एक आपकी 39 में थी, 40 में थी, फिर आगे ज़िंदगी स्मूथ थी, और एक बड़ी तरक्की का योग आपके ज़िंदगी पर 51 वर्ष में थी। अब लोग मेरे से प्रश्न तो पूछ लेते हैं क्या गुरुजी मेरा होगा, तो देखिए मायने रखता है आपने कैसे स्टडी किया वो भी ज़्यादा मायने रखता है। हालाँकि आप मेहनती है नो डाउट, लेकिन कंफर्टेबल लाइफ भी तो आपकी बड़ी ज़बरदस्त है ना, तो वो मेहनत जातक कैसे करते वो ज़्यादा इंपॉर्टेंट होता है। तो हालाँकि 51 वर्ष में भी एक तरक्की के योग थे, उसके बाद भी बहुत अच्छी आपकी लाइफ लाइन है। कुछ परस्पर यात्रा के योग ज़िंदगी पर अवस्थित है, जहाँ पर से ज़िंदगी पर यात्राएं होती हैं। ये जैसे मैं आपको दिखाता हूँ, ये वाले 51 वर्ष के बाद भी ये सब जो है ना, ये सब जब लाइन्स होते हैं ना, ये सब यात्रा के या-, योग हैं जो ज़िंदगी पर परस्पर यात्राओं को दर्शाते हैं, ज़िंदगी पर आवाजाही को दर्शाते हैं, आगमन को दर्शाते हैं। तो ये यात्रा के योग थे। फिर तकरीबन ये देखो एक तरक्की आप इकसठ में, में थी, इकसठ से सत्तर के बीच में एक बड़ा सा ट्रायंगल, और यहाँ से भी कुछ बड़ी बड़ी यात्रा के योग है। मतलब ज़िंदगी वैसे अच्छी है। ट्रायंगल का सीधा ही मतलब होता है जातक की ज़िंदगी पर कुछ बड़ा अचीवमेंट, कुछ बड़ी चीज़ें मिलना, कुछ बड़े रिसोर्सेस खुल जाना, ज़िंदगी पर कुछ बड़ी बड़ी उन्नति होना, चाहे बच्चों के संदर्भ में हो या खुद के प्रमोशंस या रिटायरमेंट में सुकून ज़िंदगी के संदर्भ में हो। सत्तर के बाद भी ज़िंदगी अच्छी एक खुशनुमा आकृति है, आकस्मिक धन लाभ को दर्शा रही है, जहाँ पर से जातक की ज़िंदगी पर पैसे आते हैं। और अगर ये लोग व्यापार करें, एक प्रश्न था इनका, मैं भूल गया कि क्या मैं व्यापार कर सकती हूँ, तो इनके एक प्रश्न थे व्यापारिक दृष्टिकोण से भी, वो भी हम आपको दिखा देते हैं। तो देखिए ये चीज़ आपकी जीवन रेखा सा, तो मुझे आपकी लाइफ लाइन पे कोई विशेष तकलीफ नहीं दिखी है और मैं काफ़ी खुश हूँ, मैं काफ़ी प्रभावित हूँ इस हथेली को देख के कि जातक की ज़िंदगी पर विशेष तकलीफ नहीं है, मैं काफ़ी खुश हूँ। उसके बाद एक बहुत ही अच्छी आपकी लाइन से जो मनी ट्रायंगल को दर्शा रही है, बहुत ज़बरदस्त बनी है, जहाँ पर से धन को लेके प्रॉब्लम्स नहीं होती, क्योंकि ये मनी ट्रायंगल तो मैं कंप्लीट नहीं देख रहा हूँ, लेकिन ग्रेटर ट्रायंगल बड़ा स्पष्ट देख रहा हूँ, बड़ा स्पष्ट। और ये एक बुद्ध रेखा भी है, जिसको लेके हम जातक के लिए एक टिप्पणी करते हैं कि ऐसे जातक व्यापार कर सकते हैं, व्यापार से धन अर्जन कर सकते हैं। ये टिप्पणी ऐसे जातकों के लिए हम अवश्य ही करते हैं और अवश्य ही करना चाहते हैं। तो व्यापारिक दृष्टिकोण से धन अर्जन के पूर्णतः योग आपके हथेली पर अवस्थित हैं और आगे एक मनी ग्रेटर ट्रायंगल सी आकृति अवस्थित है, जिसके एवज में जातक की ज़िंदगी पर अवश्य ही धन आता है। विशेषकर धन की दिक्कत नहीं रहती है, विशेषकर पैसे की दिक्कत नहीं रहती, ये तो स्पष्ट ही समझो आप। तो ये इनके मूल रूप से प्रश्न थे। अभी हम इनके हथेली का पूर्णतः एनालिसिस करेंगे, चीज़ों को स्पष्ट रूप से क्लियर करेंगे। बिजनेस को लेकर भी जो मैं टिप्पणी कर रहा हूँ वो आप कर सकती हैं, करने में किसी प्रकार का कोई नुकसान मुझे नहीं दिख रहा और विशेषकर धन लाभ ही होगा ये भी मुझे दिख रहा है। तो अभी इनके हथेली का हम जनरल एनालिसिस करेंगे, चीज़ों को स्पष्ट रूप से क्लियर करेंगे। तो वीडियो काफ़ी ज़्यादा महत्वपूर्ण है, देखे सीखे समझे। ये इनकी रेक्टेंगल शेप की आकृति है, जहाँ पर से ऐसे जातक बड़े जिद्दी किस्म के इंसान होते हैं। आपका जिद ही तो है कि आज तक आप प्रयास कर रही हैं, निरंतर कर रही हैं और एक उम्मीद से कर रही हैं, एक कॉन्फिडेंस से कर रही हैं, तो एक जिद है। और जब व्यक्ति ज़िद्दी हो जाते हैं ना, तो कहीं ना कहीं फल आपको आपके ज़िंदगी पर अनएक्सपेक्टेड रूप से मिलता है, मतलब आपको फल मिलता है। और मध्यम एज के बाद ऐसे लोगों का हम तरक्की ज़िंदगी पर ज़रूर से निर्धारित करते हैं, ज़रूर से निर्धारित करते हैं। तो उसके पूर्णतः चांसेस बने हुए हैं और आपके ज़िंदगी पर तरक्की के भी चांसेस बने हुए हैं। फिर उसके बाद देखिए पूरे गद्देदार सी आकृति है, जहाँ पर से जातक की ज़िंदगी बड़ी अच्छी रहती है। गद्देदार हथेली हो, गुलाबी हथेली भी मुझे दिख रही है, गुलाबी हथेली हो, तो प्रॉपर राजयोग कारक हथेली को हम इसको नाम देते हैं, जिसमें सत्तर परसेंट राजयोग का फल मिलता है। ज़िंदगी काफ़ी ज़्यादा अच्छी बीतती है और एक कंफर्टेबल लाइफ रहती है, कंफर्टेबल लाइफ। इसमें कहीं कोई संदेह वाली बात नहीं है, कहीं कोई संदेह वाली बात नहीं है। फिर चलिए आगे हम विचार करते हैं। आगे आपके हम थंब पर विचार करते हैं। ज़बरदस्त थंब है, इच्छा शक्ति बहुत अच्छी, अंदर से थोड़ी बहुत कमजोरी सी आ जाती है कभी कभार, जैसे घबराहट की समस्या, ये इस चीज़ को दर्शाती है। बाद बाकी आप हिम्मती हैं। और एक लाइन है, इवन दो लाइन्स है, जहां पर से जातक अपने ज़िंदगी पर जो भी है, विशेषकर अपने दम पर है। सेकेंड फैलेंज बहुत बड़ा है, बहुत ओवर डेवलप्ड है, जिसके एवज में जातक अपने सम्मान की रक्षा कर पाते हैं। किसी भी पद पर अगर आप रहेंगी, किसी भी जगह आपके पोस्टिंग रहेगा, तो ज़रूर से जातक अपने ज़िंदगी पर अच्छे पद को ग्रहण कर पाएंगे और अपनी सम्मान की रक्षा कर पाएंगे। डिज़ायर्स बहुत ही अच्छे, व्यक्ति को बहुत कुछ करना है, महत्वाकांक्षी नेचर है आपका। जातक ऐसे जातक ज़िंदगी पर बहुत कुछ करना चाहते हैं, कर भी लेते हैं बहुत हद तक। और एक ज़बरदस्त दिखने वाला थंब जो इंसान की ज़िंदगी पर तरक्कियों को दर्शाता है, जो इंसान की पर्सनैलिटी को दर्शाता है। और पर्सनैलिटी मैं इतना बढ़िया देख रहा हूँ ना कि मैं इसके विषय में कुछ टिप्पणी कर भी नहीं सकता। गजब की पर्सनैलिटी, गजब की बोल्ड पर्सनैलिटी और बिल्कुल भी डरने वाली पर्सनैलिटी आपकी नहीं है।
समझदारी के रूप काफ़ी ज़्यादा अच्छी, ऐसे जातक बहुत समझदार, अपने ज़िंदगी को समझदारी के तहत जीना चाहते निसंदेह है। फिर देखिए फिंगर पे कई लाइन से इंसान दिल के बहुत अच्छे हैं, दिल में किसी के लिए कोई गलत भावना नहीं, हमेशा लोगों के विषय में अच्छा सोचते हैं। कुछ लाइंस आपके हथेली पर मौजूद है जो ये थोड़ी इंट्रोवर्ट नेचर को दर्शाती है। सबसे घुलना मिलना पसंद नहीं, बृहस्पति के टेंड कर रही है, धार्मिक आस्था है। सन फिंगर सैटर्न फिंगर के अटैचमेंट है। व्यक्ति नियमित रूप से जिंदगी को जीते हैं और सैटर्न फिंगर लंबी है, मेहनती गजब की है। सूर्य फिंगर की टेंड कर रही है, कोई ना कोई टैलेंट आपके अंदर जरूर डेवलप करेगा जिससे आप जिंदगी पर धन अर्जन करोगी, जिससे आप जिंदगी पर धन अर्जन करोगे, नो डाउट। और ज़बरदस्त आपकी फिंगर है और बड़ी अच्छी रेखाएं हैं और बड़ी अच्छी स्ट्रेंथ है जिसके एवज में काफ़ी मेहनती। बुद्ध फिंगर थोड़ी छोटी है जहाँ पर से डिसीजन मेकिंग में कुछ समस्याओं को दर्शाती हैं ये, जो प्रारंभिक समय तीस बत्तीस साल की आयु तक ज़्यादा अमाउंट में दिखता है। तो ये चीज़ आपने समझ लिया। बाकी एक उत्तम से दिखने वाले बृहस्पति, एक बढ़िया दिखने वाले बृहस्पति और कुछ लाइंस ये वाले देख लो, ये लाइंस क्या दर्शाते हैं? परोपकारी नेचर को। और यहाँ पर से कुछ तरक्की के योग जिंदगी पर है। बृहस्पति अच्छा है, काफ़ी कर्मठ महिला है, कामकाजी हैं, इंडिपेंडेंट हैं, ज़िंदगी पर कुछ करना चाहती हैं, कुछ बड़ा नाम फेम पाना चाहती हैं। और कुछ एक रेखाएं इधर से आ रही हैं, इसका मतलब होता है पारिवारिक थोड़ी सी अनबन, थोड़ी सी पारिवारिक मतभेद को दर्शाती हैं ये। नेचर मैच नहीं करता। बाकी कुछ एक धोखे मिलने के योग थे तीस वर्षों की आयु तक। बाकी बृहस्पति काफ़ी अच्छी है, जहाँ पर से दार्शनिक सोच की है आप, और एक उच्च स्तरीय वैल्यू को तो ये दर्शा ही रही है ज़िंदगी पर, उच्च स्तरीय मान सम्मान को तो ज़िंदगी पर दर्शा ही रही है। ये तो मैं पूर्ण रूप से देख पा रहा हूँ, इसमें तो संदेह मैं देख भी नहीं पा रहा। बाकी यहाँ पर से दबाव है, व्यक्ति गजब के मेहनती और स्ट्रांग आपकी लाइन्स है। ये एक भाग्य रेखा का ब्रांच है जो आपके सूर्य की तरफ जा रहा है, जो विदेशी धरती से धन लाभ या घर से दूर की उन्नति को दर्शाता है, यहाँ से भी कुछ सरकारी क्षेत्र से धन लाभ। और बाकी ये सब भाग्य रेखा के ब्रांचेस से जिंदगी अच्छी बीतती है, no doubt. Line of education बहुत अच्छी, इंसान बहुत समझदार प्रवृत्ति के हैं और एक ज़बरदस्त पैतृक संपत्ति, पति के संपत्ति का साथ। सूर्य रेखा भी बड़ी अच्छी बन रही है, डेवलप कर रही है, नेम फेम होता है, प्रॉपर्टीज़ बहुत रहता है। और यहाँ पर से एक ज़बरदस्त आपके स्क्वायर है, ये भी स्क्वायर को दर्शा रही है जो 36 वर्ष के बाद मल्टीपल प्रॉपर्टी को दर्शाते हैं। ये भी प्रॉपर एक स्क्वायर सा बना हुआ है। सन मरकरी अच्छी बुद्धि विवेक से कार्य करने वाले, सरकारी क्षेत्र से धन लाभ होता है। और ये सब लाइन्स इंसान को बहुत ही अच्छी पर्सनैलिटी और तेज़ तर्राक पर्सनैलिटी प्रदान करती है। ऐसे जातक बहुत तेज़ तर्राक मानसिकता के होते हैं, बहुत ही अच्छी माइंड की कैपेबिलिटी होती है, सोचने की क्षमता बहुत ज़बरदस्त होती है। दोनों मंगल मुझे कुछ ज़्यादा ही अच्छा दिख रहा है। कुछ एक धोखे मिलने के योग थे, बाकी मंगल आपको पराक्रमी दर्शा रहा है। ऐसे जातक पराक्रमी हैं, अपने ज़िंदगी को पराक्रम से जीना चाहते हैं और ज़िंदगी पर कुछ बहुत बड़ा कार्य करना चाहते हैं। अपने मेहनत के दम पर, अपने लेबर के दम पर बहुत बड़े अचीवमेंट को पाना चाहते हैं। और ऐसे जातक बिलीव मी अचीवमेंट पाते ही पाते हैं। ज़बरदस्त मंगल है, दीर्घायु है, निसंदेह आगे ज़िंदगी पर बढ़ोगी आप और अच्छी प्रॉपर्टीज़ रहेगी, लाइफ में हर एक सुख सुविधा आपको मिलेगा।
और एक हार्ट लाइन काफ़ी अच्छी है, लेकिन कुछ इमोशंस हैं, इमोशंस तो बराबर के हैं। कुछ ट्रायंगल्स है जो इसके नेगेटिव को दूर कर रही है, बाकी हार्ट लाइन अच्छी है। विष्णु योग का फॉर्मेशन है, रूटीन को फॉलो करने वाली एक ज़बरदस्त मस्तिष्क रेखा। कुछ एक मानसिक दबाव के रूप में चीज़ें हैं छियालीसवें वर्ष की आयु तक, छियालीसवें से लेकर बावन तक, बाकी उसके पहले की मस्तिष्क रेखा अच्छी है। कुछ ट्रायंगल्स है जो इसके नेगेटिविटी को दूर कर रही है, बाकी ये सब स्क्वायर तो बड़े अच्छे हैं। बैलेंस बहुत अच्छा है, दिल दिमाग की बहुत तंदुरुस्त और बहुत ही अच्छी रेखाएं, बहुत ही अच्छी रेखाएं जो धन लाभ को दर्शाती हैं। मस्तिष्क रेखा बड़ी है, जातक जिंदगी पर सफलता को पाते हैं। मस्तिष्क रेखा अच्छी है, जातक दिमाग की बहुत तेज़ है। मस्तिष्क रेखा में एक यवा करती है, कुछ एक आयु में प्रॉब्लम है, उसके रिगार्डिंग उपाय मैं दे दूंगा। बाकी ये कुछ लाइन से थोड़े इरिटेट, गुस्सा ज़्यादा होता है, जल्दी इरिटेशन, जल्दी गुस्सा ज़िंदगी पर आ जाता है, जहन में आ जाता है, थोड़ी ओवर कॉन्फिडेंस में निर्णय ऐसे लोग लेते हैं जो बहुत सही साबित कभी-कभी नहीं भी होता है। चंद्रमा अच्छा है, ये कुछ लाइंस भाग्य रेखा के ब्रांचेस से कुछ यात्राओं को ये दर्शा रही हैं। जिंदगी पर यात्राएं परस्पर बनी रहेंगी। चंद्रमा अच्छा है, पैसे के फ्लो बनी रहेगी। सूर्य रेखा चंद्र से गई है, धन लाभ तो होगा। भाग्य रेखा ये वाली देख लो, एक मेजर चेंज छब्बीस में था। भाग्य रेखा कोई बहुत सटीक नहीं थी आपकी, लेकिन छत्तीस वर्ष के बाद अच्छी है और जिंदगी का लास्ट तक बहुत ज़बरदस्त है। और ये भी देखो, एक ज़बरदस्त आपके ट्रायंगल्स है, स्क्वायर है जो प्रॉपर्टी को दर्शा रही है। कुछ यात्रा के योग जिंदगी पर है, केतु पर्वत पर फिर आकस्मिक धन लाभ को दर्शा रहा है। ज़बरदस्त शुक्र है, कुछ दो स्टार प्रॉपर लग्जरी का सुख मिलेगा, नो डाउट। मनी मैनेजमेंट के प्रॉपर लाइंस तो पैसे तो आएंगे ही आएंगे, और प्रॉपर लग्जरी सुख के लाइंस वो तो मिलना ही है। ये सब भी लाइंस है जो कहीं ना कहीं थोड़े स्ट्रेस को दर्शा रही, तो प्रारंभिक में स्ट्रेस रहता है। बाकी शुक्र अच्छा है, पति पक्ष से धन लाभ, जिंदगी काफ़ी अच्छी, जिंदगी पर अच्छी सफलताएं और प्रॉपर लग्जरी का सुख, प्रॉपर लग्जरी का सुख। एक ज़बरदस्त आपका मंगल है, कुछ रेखाएं मंगल पर है जो थोड़ी टेंशन को दर्शाती हैं। बाकी एक ज़बरदस्त मंगल रेखा स्पष्ट रूप से मुझे दिख रहा है और जीवन रेखा अच्छी दीर्घायु है, लेकिन थोड़ा चिंता स्वभाव की तो होती है। चिंता मत करो, एक स्टार मंगल पर भी है जहाँ पर से ये प्रॉपर्टी को दर्शा रही है। ओवर पराक्रमी है, दीर्घायु है, आयु को लेकर वैसे टिप्पणी नहीं होती, लेकिन इस केस में व्यक्ति लंबा ही बसते हैं। एक बढ़िया बुध रेखा जो एक ग्रेटर ट्रायंगल बना रही है, जो कहीं ना कहीं प्रॉपर्टी के सुख को साथ ही साथ मनी मैनेजमेंट को दर्शा रही है, जिंदगी पर पैसे आते हैं। ये था इनके तले का पूर्णतः विश्लेषण। अगर आपको हमारा ये वीडियो पसंद आए, लाइक कर दे, कमेंट कर दे, सब्सक्राइब कर दे। अगर आप पर्सनली मेरे साथ का दिखा के सही जानकारी पाना चाहते हैं, हमारा whatsapp number डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा, लेके आप संपर्क कर सकते हैं। धन्यवाद।